दोस्तों, आज हम बात करने वाले के ऐसे प्लान की जो बहुत ही छोटा है, 10 बाई 10, मात्र 10 बाई 10 में आप कैसे अपना फुल हाउस बना सकते हैं, सभी चीज़ों की व्यवस्था कर सकते हैं, चाहे वो बाथरूम हो, स्टेयर्स हो, लेटरिन्स हो, रूम्स हो। वो बहुत ही मॉडल छोटा होता है, 10 बाई 10 के रूम्स होते हैं, वो भी बहुत ही छोटा रूम होता है, लेकिन उसी में पूरा मकान मैंने डिज़ाइन करके आपको दिया है। जैसा कि आप हमारा फ्रंट पर, आप स्क्रीन पर ये पूरा मॉडल देख पा रहे होगे और बहुत बेहतरीन सा डिज़ाइन है मात्र 10 बाई 10 में। तो बने इस वीडियो में आपको इस मॉडल में आपको नीचे एक दुकान भी मिलेगा, आ, कमरा भी मिलेगा पूरे मकान में, और आपको लेटरिन भी मिलेगा, बाथरूम भी मिलेगा, किचन भी मिलेगा, स्टेयर्स भी मिलेगी, सारी चीज़ों की व्यवस्था है इस मात्र 10 बाई 10 के Hause plan में। तो इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। मॉडल बहुत ही छोटा है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर ये मॉडल मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ। उन्होंने बोला था कि मुझे 10 बाई 10 में एक फुल मकान चाहिए, तो कैसे आप के पास अगर जगह मात्र 10 फीट है और 10 फीट ही चौड़ा है तो कैसे आप अपना फुल हाउस वहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, एक फैमिली को कैसे रख सकते हैं। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल small house plan. अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारे इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस बटन पर क्लिक करके, और रेड कलर का बटन आता है सब्सक्राइब पर इसे क्लिक कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, इससे मेरे आप वीडियो को हमेशा वॉच करते रहें ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके। इससे बेनिफिट ये होगा कि जब भी मैं कोई मॉडल लेकर आऊँगा तो आप तक हमारा नोटिफिकेशन पहुँचेगा और आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो चलो पूरा डिस्कस कर लेते हैं मॉडल जो 10 बाई 10 का है। तो ये फ्रंट की अगर बात करें तो फ्रंट से भी 10 फीट है और लंबाई भी इसकी 10 फीट है, और यहाँ पर स्टेयर्स दिया है और 3 साइड क्लोज्ड मकान है ये। अगर हम बात करें फ्रंट की तो फ्रंट में सबसे पहले आप ये देख पा रहे हो कि ये मेन डोर है, इसका ऊपर उसके विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए, और ये एक शॉप है, दुकान है, मैंने फ्रंट में दुकान डिजाइन किया है। तो अगर हम इसके फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर पे ले चलें आपको ग्राउंड फ्लोर पे, तो ये देखिए कि इसका ग्राउंड फ्लोर है, और ग्राउंड फ्लोर पे आप स्टेयर्स हैं, स्टेयर्स के माध्यम से एंटर करेंगे। जैसे आप एंटर करते हैं सबसे पहले आपको जीना मिल जाता है मात्र 3 फीट में, डेढ़ फीट में, डेढ़ फीट चढ़ने के लिए आपको अंदर से चढ़ना होगा और रिटर्न आना होगा। एल साइज का ये है आपका जीना, डेढ़ फीट जाने का, डेढ़ फीट आने का, मतलब बहुत ही कम पतला, सिर्फ आप चढ़ सकते हैं और कोई काम नहीं कर सकते हैं। तो टोटल जीना का जो साइज होगा 3 फीट चौड़ा लगभग में, और ये मैंने कुछ पीछे स्पेस छोड़ दिया है, इसमें आप लेटरिन आप अपना बना सकते हैं। या पीछे जो देख रहे होंगे ये आप मेन गेट है, उसी के उसी के फ्रंट पर आपको जीना मिल जाता है, मतलब स्टेयर्स मिल जाती हैं, और पीछे आपको लेटरिन मिल जाता है, और ये आपकी दुकान मिल जाती है। और नीचे कुछ डिज़ाइन नहीं हो पाएगा, ना तो बाथरूम यहाँ बन पाएगा, ना आपका किचन बन पाएगा।
क्योंकि जगह बहुत ही कम है, इसलिए मैं इन सभी चीज़ों को ऊपर आपको एडजस्ट करके बताता हूँ। तो ये तो इसका हो गया ग्राउंड फ्लोर की बात, नीचे वाले फ्लोर की, जिसमें आपको एक दुकान मिल जाती है। अगर इसका दोस्तों एग्जैक्ट साइज़ आपको जानना है तो आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर आप सारे मॉडल्स देखिएगा, जूम करके देख सकते हैं। ये देखिएगा कितना बाई कितने का बना है। यहाँ पर इस मॉडल को आप मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में परचेज करके इसका two D images, three D images और with dimension with accurate size आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ पर आइएगा और नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये मॉडल परचेज कर लीजिएगा। आपको सारी चीज़ें इसका two D diagram, three D diagram सब उसमें आपको एक जिप फाइल मिलेगी, उसमें आपका एक्सट्रैक्ट करेंगे तो सारे फोटो इमेजेस आपको मिल जाते हैं, जिसको देखकर आप इसे बनवा सकते हैं एग्जैक्ट साइज। अब अगर हम बात करेंगे तो इस ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई, अब हम बात करते हैं इस फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर में ये जो आप लंबा से देख रहे हैं ये डिजाइनिंग का पार्ट है, इसको आप लीव करें। जैसे आप स्टेयर्स के माध्यम से ऊपर चढ़कर आएंगे तो बिल्कुल सेम वही है जो आपका दुकान था वो अब आपका बन जाएगा बेडरूम, एक रूम छोटा सा, और जो आपका नीचे लेटरिन था वो आप यहाँ पर बन जाएगा आपका बाथरूम। लेकिन अभी आपका किचन नहीं बन पाया, तो किचन दोस्तों यहाँ पर बन भी नहीं पाएगा। अगर आप एक फ्लोर और बनवाएं, उसमें डायरेक्ट किचन बनवाएं तो बात की बात है, अन्यथा आप इस रूम है जो आपका जो छोटा सा रूम, इसी में आपको किचन एडजस्ट करनी पड़ेगी क्योंकि जगह आपके पास नहीं है। तो अगर आप किचन बनवाना चाहते हैं इस फ्लोर पर, लास्ट वाले फ्लोर पर किचन आप रख सकते हैं, लेकिन उसमें फिर बहुत सारी भागा दौड़ी हो जाती है। अगर मकान में लगातार आपको ऊपर चढ़ना होगा, किचन कुछ खाने जाना है तो आपको ऊपर जाना पड़ेगा, लेटरिन जाना तो नीचे जाना पड़ेगा, अब नहाना है तो बीच में जाना पड़ेगा। तो इसलिए आपको ये ध्यान में भी रखना होता है कि अगर कोई बुज़ुर्ग है तो उसके लिए प्रॉपर व्यवस्थाएं होनी चाहिए। तो आप उसे किचन को ऊपर ना बना के इस रूम में ही एडजस्ट कर लें, फ़िलहाल फिर वो डिपेंड करता है आप पर। तो अब लास्ट फ्लोर की अगर हम बात करें तो लास्ट फ्लोर आप ये ऐसा देख पा रहे हो कि यहाँ पर कोई डिज़ाइन नहीं किया, बस स्टेयर्स को ढक दिया है जिससे बरसात में कोई प्रॉब्लम्स ना हो और आप यहाँ से आए अंदर तो ये आपका एक वही जो रूम था वही आपका एक छत बन जाएगा। और फ्रंट से ये डिजाइनिंग का पार्ट मैंने ग्लासेस लगा दिए हैं, आपका जो स्टेयर्स गया उसी को ढक दिया, उसी में ग्लास लगा दिया, इसमें आपका ये मॉडल और भी बेहतरीन लगने लगता है। और ये आपकी बाउंड्री है जो आप देख पा रहे हो। तो ये मॉडल कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आपको मॉडल पसंद आया है तो आप मुझे कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। Thanks for watching.